दोस्तों, अगर आप Zerodha का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं और आपको फ्यूचर एंड ऑप्शंस में बाई ऑर्डर लगाते ही NFO is disabled for your account का ये एरर शो हो रहा है, तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस एरर को कैसे दूर करें। सो लेट्स बिगिन. दोस्तों, जब आप F N O trade buy करते हो और आपको ये एरर शो होता है तो आपको यहाँ कंसोल पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ मैनेज सेगमेंट में N S E future and options और B S E future and options के सामने के ऑप्शन ऑफ मिलेंगे, तो आपको इन ऑप्शंस को ऑन कर लेना है। दोस्तों, ये प्रॉब्लम आपको तब आती है जब आप किल स्विच का ऑप्शन ऑन कर लेते हो। उसके बाद आपको 12 घंटे बाद वापस इस कंसोल के पेज में आकर इस किल स्विच के ऑप्शन को ऑफ करना पड़ता है। इन दोनों ऑप्शंस को ऑन करने के बाद आपको यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। आप ओटीपी ईमेल आईडी पर या मोबाइल एसएमएस में जहाँ चाहते हो उसे यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको ओटीपी डालकर वेरीफाई पर क्लिक करना है। अब आपके ये ऑप्शंस ट्रेड लेने के लिए ऑन हो जाएंगे। अब आप kite app में जाकर ट्रेड ले सकते हो। दोस्तों, कई बार हमें पता नहीं होता कि हमारा किल स्विच का ऑप्शन ऑन है कि ऑफ है। आपको सिंपली यहाँ बॉटम राइट कॉर्नर में अकाउंट के सेक्शन में जाना है और यह अपनी क्लाइंट आईडी पर क्लिक करना है। उसके बाद ये पेज ओपन होगा। अब यहाँ सेगमेंट्स के सामने आपको NFO और बीएफओ के ऑप्शन चेक करने हैं। अगर ये ऑप्शन आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं तो इसका मतलब है आपका किल स्विच का ऑप्शन ऑफ है, आप ट्रेड कर सकते हो। अगर ये दोनों ऑप्शन आपको यहाँ शो नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब है आपका किल स्विच का ऑप्शन ऑन है। दोस्तों, ये काम आप मार्केट ओपन होने से पहले कर सकते हो, क्योंकि कई बार हम किल स्विच के ऑप्शन को ऑफ करना भूल जाते हैं और हमसे अच्छी ट्रेड मिस हो जाती है। तो आप इस तरह से चेक कर सकते हो। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। So like this video and subscribe for more informative videos.